हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं रजनीश सुथार और आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों, आज मैं बात करने वाला हूँ कि CNG का सॉफ्टवेयर AEB, ठीक है, वो दोनों दो टाइप के होते हैं और अलग-अलग है, उसे कैसे इंस्टॉल करना है। तो वीडियो को शुरू करते हैं उससे पहले हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो दोस्तों शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम आ जाएंगे क्रोम ब्राउज़र में। यहाँ से हमको लिखना है CNG software download। आप ये भी लिख सकते हो, लेकिन आप यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हो। इसलिए यहाँ पे आपको लिखना है CNG software download। उसके बाद यहाँ से कहीं कहीं में मिल जाता है, लेकिन लेटेस्ट वर्जन हमको मिलता है। तो लेटेस्ट वर्जन सब जगह पे काम नहीं करता है, ओल्ड वाली गाड़ियों में कम काम कर रहा है, ठीक है ना। कुछ कुछ प्रॉब्लम रहता है कोई कोई गाड़ियों में, वो कनेक्ट ही नहीं हो रहा है। तो ख़ास करके AEB से हम सभी गाड़ियों का software download कर सकते हैं। तो आप यहाँ से भी एक software download कर सकते हैं। एक हमारा ये लेटेस्ट वाला भी ज़रूरी है, एक ओल्ड वाला है। ये दोनों AEB के सेम सॉफ्टवेयर है, लेकिन दोनों अलग-अलग काम करते हैं, ठीक है। तो यहाँ से ये AEB की ऑफिशियल साइट से हम कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, तो आप देख सकते हो यहाँ से हमें सब कुछ मिल जाता है। यहाँ पे इसका ड्राइवर वगैरह सब आ जाएगा। तो कईयों को ड्राइवर का प्रॉब्लम रहता है, तो यहाँ से आप ड्राइवर भी डाउनलोड कर सकते हो। लेकिन यहाँ से आपको पूरा पूरा डाउनलोड कर लेना, ये भी हमारे काम का ही है। तो यहाँ से आपको पूरा डाउनलोड क्लिक करके कर लेना है। तो अभी मेरे को ज़रूरत नहीं है तो मैं ये नहीं करता, मैं आपको दूसरा दिखा रहा हूँ कहाँ से आपको परफेक्ट डाउनलोड करना है वो आपको दिखा देता हूँ। तो उसके लिए आपको जाना होगा, यहाँ पे साइड आपको दिख रही होगी ये वाली, ठीक है, hybrid supply dot U K, यहाँ से आपको डाउनलोड करना है, ठीक है। software download पे क्लिक करना है। यहाँ से आपको सब कुछ मिल जाता है। देखो खास करके यहाँ से ज़्यादा यूज होने वाले सॉफ्टवेयर मिल जाते हैं, लेकिन देख सकते हो आप यहाँ पे AEB 2010 ये वगैरह सब MP32, लेकिन हमें ये वाला नहीं करना है, ठीक है ना। हमें करना है वो मैं आपको नीचे दिखा दे रहा हूँ। और इससे आपको लो ऑटो वगैरह भी इसमें मिल जाता है। ये टी ए बसो आप देख सकते हो अलग अलग है, जो भी आपको यहाँ से लैंडी रेंज हो ये वो सब आप लो ऑटो सेटअप ये भी आप डाउनलोड कर सकते हो। इजी इजी सेटअप है, ये सब आपको यहाँ से डाउनलोड करना है तो डाउनलोड कर सकते हो आप। लेकिन हमें अभी ए बी का ही मैं ये बता रहा हूँ आपको कि दो अलग अलग है और दोनों को कैसे करना है। तो ये आप देख सकते हो C A D programming software for A B control unit. तो इसके नीचे वाला देख सकते हो आप, ए बी दोनों अलग अलग है। एक तो हमारा ये वाला, एक और ये वाला। यहाँ पे आप देख सकते हो सी डी रोम आई सी और सी डी रोम सी ए डी, ये दोनों अलग अलग सॉफ्टवेयर आप देख सकते हो इसमें, ठीक है। तो हमें ये दोनों को दोनों ही डाउनलोड करना है। दोनों को डाउनलोड वन क्लिक पे डाउनलोड हो जाता है। देखो ये दोनों को डाउनलोड कर लेना है। तो इस तरह से डाउनलोड होता है। इसका डिटेल भी आप साइड में देख सकते हो, यहाँ पे क्लिक करके डिटेल भी आपको मिल जाता है। ये सब C A D six zero eight वाला है, ये दोनों अलग अलग है। इस तरह से आप डिटेल देख सकते हो। तो हमारा ये दोनों डाउनलोड हो गया है। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ इसको इंस्टॉल कैसे करना है। तो इसके लिए पहले मैं आपको फोल्डर में जाके देखो हमारा ये डाउनलोड हो गया, लेकिन आपको डायरेक्ट भी ऐसे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पे डबल क्लिक करना है हमें, और इसको डाउनलोड करने के लिए लास्ट वाले पार्ट मैं आपको दिखा रहा हूँ, लास्ट वाले सेटअप ई एक्स सी, ठीक है, लास्ट वाला एप्लीकेशन, लास्ट से ऊपर वाला है वो नहीं, लेकिन लास्ट वाला जो है ये वाला, इसी पे आपको क्लिक करना है ओनली, ठीक है। तो इसको आप डबल क्लिक करके यहाँ से इंस्टॉल करना शुरू हो जाएगा हमारा, डबल क्लिक करते ही। तो हमें यहाँ पे नेक्स्ट कर लेना है। ये आप देख सकते हो A B two double zero one N I C है, ठीक है ना, सेटअप वाइजर। तो ये आप ध्यान रखना। अभी दूसरा करते हैं उसमें क्या आएगा, यहाँ पे आपको जो भी लिखना है आप अपने हिसाब से जो ऊपर लिख रहे हो वही नीचे लिख सकते हो, ठीक है, सेम टू सेम लिख देना है आपको, और एग्री टू ऑल कर देना है। उसके बाद नेक्स्ट कर देना है, नेक्स्ट नेक्स्ट करते रहना है। ये हमारा ड्राइवर इसका इंस्टॉल हो जाएगा, इसके लिए भी आपको नेक्स्ट कर लेना है, यहाँ पे भी नेक्स्ट कर लेना है, एग्री ऑल कर देना है और नेक्स्ट कर देना है। तो आप देख सकते हो ग्रीन टिक हो गया हमारा दोनों, मतलब ड्राइवर सक्सेसफुल हो गया हमारा। इसके बाद यहाँ से बाहर आ जाना है। अभी हमारा दूसरा वाला ये वाला हमने किया था, अभी हम ये वाला करेंगे। इसको भी आपको ओपन कर लेना है, ठीक है, डायरेक्टली।
तो इधर से ओपन करके आप देख सकते हो ये थोड़ा अलग है, पुराना वाला है, लेकिन ये काम बहुत करता है। तो इसको भी डबल क्लिक करके सेम ही तरीके से आपको इंस्टॉल कर देना है। यहाँ पे आप देख सकते हो दो हज़ार two double zero one C A D setup है, ठीक है ना। उसमें था two double zero one I N I C लिखा हुआ था। तो यहाँ पर आपको सेम सेम प्रोसेस से जो ऊपर लिख रहे हो वही ऊपर नीचे लिख दो, ठीक है ना। और नेक्स्ट नेक्स्ट कर लेना है आपको। ये हमारा ड्राइवर फिर से आएगा, फिर से कर दो, कोई बात नहीं। नेक्स्ट कर लो, एग्री कर लो और नेक्स्ट कर लो, ठीक है ना। तो इस तरह से हमारे दोनों सॉफ्टवेयर डाउनलोड हो गए। हम बाहर आ जाते हैं। अभी आप डेस्कटॉप पे देख सकते हो दोनों दोनों हमारे डाउनलोड हो गए। तो ये हमारा IC वाला और CAD वाला, ठीक है ना, दोनों अलग है हमारा सॉफ्टवेयर, दोनों अलग है, काम दोनों का सेम है। लेकिन कोई कोई गाड़ियों में जब कनेक्ट नहीं होता है ECU CNG का, तभी ये CAD वाला काम आता है हमारा, ठीक है ना। और IC वाला तो वैसे काम आता ही है, लेकिन जब IC वाले से कनेक्ट नहीं होगा तो CAD वाले में हंड्रेड परसेंट कनेक्ट होता है। इसीलिए मैं आपको ये वीडियो बना के दिखा रहा हूँ कि दोनों अलग है। कई लोगों को ये प्रॉब्लम आ रहा था, मेरे को कई लोगों को कोई कई लोगों ने मैसेज भी किया था कि ये दोनों साथ में नहीं हो रहा है, तो ये दोनों कैसे हो रहा है। आप देख सकते हो अभी ये हमारा खुल गया है और इसका हम लैंग्वेज यहाँ से सेटअप कर लेते हैं। तो इस तरह से आप देख के पूरा वीडियो में डाउनलोड कर सकते हो और फ्री है, इसका कोई चार्ज भी नहीं है, तो आप कैसे भी डाउनलोड कर लो। और ये हमारा वर्क भी कम्प्लीटली ये जैसे कर रहा है सेम टू सेम वो वाला भी करेगा। तो अभी ये हमारा कॉन्फ़िगरेशन चेंज ओवर, लमदा, सेंसर, मैप, ये मैप में भी सब कनेक्ट भी देखो क्लियरली हो गया। गैस पेट्रोल मॉडिफाइड, ये सब एडजस्टमेंट, ऑटो कैलिब्रेशन, ये सब हमारा काम करेगा। डिस्प्ले, ठीक है ना, एग्जिस्ट मैं ये आपको खाली दिखाने के लिए बता रहा हूँ, ठीक है ना। अभी मैंने कोई गाड़ी में कनेक्ट नहीं किया हुआ है। तो अभी ये हमारा एक हो गया है, अभी हम इसको नो कर देंगे। अभी हमारा ये CAD वाला खोल के मैं आपको दिखा देता हूँ, ये भी हमारा सेम ही है।
इसमें देखो पहले से लैंग्वेज इंग्लिश ही सेटअप है, तो हमें करने की ज़रूरत नहीं है। फिर भी आपको ना हो तो यहाँ से आप लैंग्वेज सेटिंग पे जाके सेटिंग पे जाके आप यहाँ से लैंग्वेज सेटिंग कर सकते हो अगर ना हो तो, ठीक है ना। तो यहाँ से आपको देख सकते हो सेम ही है। इसमें एक और ऑप्शन है ये वाला, यहाँ पे आपको सब वायरिंग डायग्राम मिल जाता है। और आप देख सकते हो ये चेंज ओवर वगैरह सब हमारा सेम टू सेम ही है, कोई अलग नहीं है। इस तरह से सब कुछ हमारा सेम ही है, लेकिन काम दोनों का अलग है। ये CAD वाले में सभी सभी ECM हमारी खुल जाती है, 90% ECM खुल जाएगी। तो यहाँ से मैं आपको एक आध डायग्राम भी दिखा देता हूँ कि कैसे वर्क करना है आपको। तो इसमें ये सब अलग अलग डायग्राम है, लेकिन मैं अभी ये MP32 वाला खोल के आपको दिखा देता हूँ। तो ये हम आपको डबल क्लिक करके ओपन कर लेना है। इसका ये PDF फाइल है, आपको PDF फाइल ओपन करके आप देख सकते हो। इसमें आपको किसी को पूछने की भी ज़रूरत नहीं है कि भाई कैसे वायरिंग होगा, कैसे करना है। तो आप अपने हिसाब से इसमें देख सकते हो, एक एक वायर कंप्लीट क्लियरली दिखाया हुआ है। आप देख सकते हो क्लियरली दिख रहा है वायरिंग वगैरह, कौन सा वायर कहाँ पे लगाना है, कैसे लगाना है, ये सब इसमें पूरा पूरा कंप्लीट डायग्राम रहता है। इसमें देखो ये अभी लैंग्वेज हमारा अलग है इसमें, तो इसके बाद मैं आपको अलग दिखा रहा हूँ नीचे लाके। ये इंग्लिश लैंग्वेज में भी हमारा आएगा। ये 4 पेज है टोटल। तो अभी ये हमारा इंग्लिश लैंग्वेज में देख सकते हो। तो दोनों अलग-अलग लैंग्वेज में दिया हुआ है, तो आप इसे इसमें से देख के आपको वायरिंग भी कैसा करना है, CNG फिटिंग का सब इसमें मिल जाता है। यहाँ से हमारा ये सब डायग्नोसिस हो जाएगा। अभी हम इसकी ज़रूरत नहीं, हम एग्जिट कर लेते हैं। आपको गाड़ी पे लगाओ तो पहली बार कनेक्ट किया हो तो ही यस करना है, बाकी कोई ज़रूरत नहीं है कि डेटा सेव करना है तो ही करना है यस। अभी ये हमारा दूसरा वाला फिर से मैं आपको दिखा देता हूँ, उसमें भी सेम टू सेम ये डायग्राम वगैरह तो रहता ही है। अभी मैंने गाड़ी में नहीं लगाया तो ये एरर आ रही थी, अब गाड़ी में लगाओगे तो ये एरर नहीं आएगी। अभी मैं इसमें आपको MP48 वाला दिखा देता हूँ एक। तो ये भी हमारा सेम टू सेम रहता है वायरिंग का प्रोसेस। जो ए ए बी IC में रहता था, two double zero one IC में रहता है, वही same two double zero one CAD में रहता है, ठीक है। सॉफ्टवेयर सेम है, सॉफ्टवेयर में कोई प्रॉब्लम नहीं है, फ़र्क नहीं है, सेम है। यहाँ पे हम ये ओबीडी वाला वगैरह, ये ओबीडी का वायर कहाँ कहाँ पे लगेगा, ये सब आपको दिख जाता है। तो इस तरह से हमारा ये वर्क करता है।
तो दोस्तों इतना ही था आज के वीडियो में। तो दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।